हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे, जहां पे आज हम आपके लिए लेकर के आए हैं एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपके बिजनेस का एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है, जहां पे आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे KPO के बारे में। बीपीओ की तरह KPO भी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। बीपीओ की भी जितनी वेटेज है वहाँ पे KPO की भी उतनी ही वेटेज है आपके एग्जाम में। क्वेश्चन आपको इन दोनों में से किसी भी एक टॉपिक पे मिल सकता है, या फिर आपको जो है एक शॉर्ट नोट लिखने के लिए एग्जाम में आ सकता है जहाँ पे इन दोनों के बारे में पूछा जाएगा। अगर आप ऐसा कोई एग्जाम दे रहे हैं जहाँ पे objective type of questions involve होते हैं, तो वहाँ पे आपसे जो है केपीओ और बीपीओ के बारे में पूछा जा सकता है, डिफरेंस के लेकर के एक छोटा सा पॉइंट बना करके पूछा जा सकता है। I hope आपने बीपीओ क्लियर कर लिया है, नहीं किया है वीडियो अपलोडेड है, you can go there and check it check it out. Okay, now KPO क्या होता है बच्चे? KPO समझे उससे पहले थोड़ा सा बीपीओ का ना एक इंट्रोडक्शन ले लेते हैं, या फिर कह लीजिए रिविजन कर लेते हैं। बीपीओ यानी बिजनेस प्रोसेस OUTSOURCING. अब देखो, बिजनेस प्रोसेस OUTSOURCING, एक बिजनेस में जो है दस तरीके के काम होते हैं और ज़रूरी नहीं है कि आप दस के दस काम जो है खुद करने बैठ जाओ। जैसे कि आप एक इंसान हो, लेट्स टॉक अबाउट अगर आप महिला हो, ठीक है, तो आप जो है आप भले ही मल्टी टैलेंटेड हो, आप सब कुछ खुद कर सकती हो, लेकिन ब्यूटी पार्लर में जैसे आपकी थ्रेडिंग बनाते हैं वैसे वो आप, आप खुद नहीं बना सकते, उसके लिए आपको दूसरे की मदद लेनी पड़ती है, आपको कुछ व्यक्ति के पास जाकर के सर्विस लेनी पड़ती है। वैसे ही बिजनेस में दस तरीके के काम क्यों ना हो रहे हों, बीस तरीके के काम क्यों ना हो रहे हों, सारे के सारे आप खुद नहीं कर सकते। कुछ ऐसे काम होते हैं जो कि अगर आप करने बैठ जाओगे तो आप अपने मेन बिजनेस पे फोकस नहीं कर पाओगे, इसीलिए आप अपनी कुछ सर्विसेज बाहर से लेते हो, यानी कि किसी कोई ऐसी कंपनीज जो कि ऐसी सर्विसेज देती हैं उनसे आप वो सर्विसेज ले लेते हो, जैसे कि एडवर्टाइजमेंट करा लेना, ये सब चीज़ें करा लेना, क्योंकि आपको पता है कि आप इस पे लग गए तो मेन काम पे आपका फोकस रह जाएगा। और वो एक ऐसी सर्विस होती है जो कि आपके बिजनेस के लिए ज़रूरी है, आपको वो करनी पड़ेगी या फिर उसके लिए सर्विस आपको लेनी पड़ेगी। उसी उसको कहा जाता है बीपीओ, यानी कि बिजनेस प्रोसेस OUTSOURCING. जब आप यहाँ पे अपने मेन बिजनेस पे जो है फोकस करने के लिए कुछ और बिजनेस जो है कुछ और एक्टिविटीज़ के लिए बाहर से सर्विस लेते हो। अब यहाँ बात आती है कि अगर वो सर्विसेज जो आप बाहर से सर्विसेज ले रहे हो, वो सर्विसेज ऐसी सर्विसेज हैं जिसके लिए एक पर्टिकुलर नॉलेज की आवश्यकता है, एक पर्टिकुलर नॉलेज वहाँ पे होनी बहुत ज़रूरी है, या फिर ऐसे ऑपरेशंस हैं जो कि आप बाहर से आउटसोर्स करना चाह रहे हो, आउटसोर्स यानी बाहर से लेना चाह रहे हो, वो ऑपरेशंस ऐसे हैं जो कि नॉलेज बेस्ड ऑपरेशन है, वो कोई भी उठ करके नहीं कर सकता, आप मैं उठ करके नहीं कर सकते। कुछ ऐसी सर्विसेज हैं जैसे कि पर्टिकुलर डाटा एनालिस्टिक एनालिसिस आपको कराना है, तो वो ऐसी सर्विस है जो कि एक पर्टिकुलर नॉलेज के बेस पे है, तो वो आप जब बाहर से आउटसोर्स करोगे तो वो आपका नॉलेज प्रोसेस आउटसोर्स यानी कि KPO कहलाया जाता है। मींस आउटसोर्स करना ऐसे ऑपरेशंस को जो कि नॉलेज बेस्ड ऑपरेशन है, किसी पर्टिकुलर नॉलेज के ऊपर बेस्ड ऑपरेशंस का OUTSOURCING करना। और आप ये क्या करते हो, to an independent service provider on a contract basis. ये आप मार्केट में बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो कि आपके इंडिपेंडेंट सर्विस प्रोवाइडर होते हैं, वो ऐसी सर्विसेज आपको देते हैं, आप वहाँ पे जा कर के सर्विस ले सकते हो। आपको कई बार जो है बैंक से कॉल आती है कि एच डी एफ सी का कार लोन ले लो, आपको जो है क्रेडिट कार्ड निकला है। आपको क्या लगता है एच डी एफ सी वाले खुद बैठ करके ये कॉल करवाते हैं? नहीं, वो भी हो सकता है कहीं से जो है बी पी ओ के सर्विसेज ले रहे हों, कुछ KPO की सर्विसेज लेते हैं। तो यहाँ पे जो है पर्टिकुलरली ये सर्विसेज आउटसोर्स करवाई जाती हैं और ये आउटसोर्स करवाने वाली जो एजेंसीज होती हैं वो खुद में अपने आप में एक कंपनी होती है और वो क्या करती है, वो अपने डिफरेंट डिफरेंट लोगों को ये सर्विसेज देती है कि हम जो है कॉलिंग, टेली कॉलिंग की सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, आपको चाहिए हो तो बताना, तो वो सर्विसेज प्रोवाइड कराई जाती है। A firm may transfer the performance of knowledge related activity to a specialized firm to an agreed amount or consideration. यहाँ पे एक फर्म जो इसके पास ये जो है यहाँ पे जिसने एक अपनी कंपनी बना रखी है, फर्म बना रखी है, जो कि ये एक्टिविटीज़ देता है। अगर आपको एक्टिविटीज़ चाहिए आप उसके पास जाइए, वो फर्म आपको वो एक्टिविटीज़ प्रोवाइड कराएगा। स्पेशलाइज्ड फर्म्स होती हैं और यहाँ पे वो अग्रीड अमाउंट आपसे लेते हैं कंसिडरेशन के बदले, ठीक है। तो यहाँ और कंसिडरेशन, ठीक है, कंसिडरेशन लेते हैं, अग्रीड अमाउंट जो भी आपकी होगी वो कंसिडरेशन लेते हैं और वो सर्विस आपको प्रोवाइड करते हैं। जो वर्क असाइंड किया जाता है KPO वेंडर्स को, वो बेस्ड होता है नॉलेज के बेस पे एंड इंफॉर्मेशन के बेस पे, जहाँ पे उसके अकॉर्डिंग वो वर्क असाइंड किया जाता है इन बीपीओ में, जो कि बेसिक प्रोसेस ओरिएंटेड होता है। देखो यहाँ पे क्या है, KPO में जो आपको सर्विसेज मिलती है या KPO में जो वर्क असाइन किया जाता है वो नॉलेज एंड इंफॉर्मेशन के बेस पे होता है। वहीं जो वर्क आप बीपीओ में प्रोवाइड कर, बीपीओ से लेते हो या फिर बीपीओ में जो असाइन करते हो वो बेसिकली प्रोसेस ओरिएंटेड होता है कि एक प्रोसेस है, उसमें जो है पर्टिकुलरली कोई बहुत ज़्यादा बड़ी नॉलेज नहीं चाहिए, पर उस पर एक प्रोसेस है, टेलीकॉलिंग करनी है, प्रोसेस है, उसके लिए कोई बहुत बड़ा ज्ञान नहीं चाहिए KPO वाली हाँ, कुछ नॉलेज नहीं चाहिए। वहीं डेटा एनालिसिस्ट है तो वहाँ पे डेटा एनालिसिस करना, डेटा साइंस का नॉलेज होना ज़रूरी है, तो नॉलेज चाहिए। KPO सर्विसेज में कौन कौन सी सर्विसेज आती हैं? बिजनेस रिसर्च सर्विस, बिजनेस की रिसर्च को लेकर के सर्विस करना, मार्केट रिसर्च करना, मार्केट में कस्टमर के बारे में जानना और बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो उसमें इंक्लूड हो जाती है। Next is investment research service. Investment करना है तो उसके लिए रिसर्च करना कि कौन सी जगह पे करना है, रियल स्टेट है, कौन से सेक्टर में करना है, उसका पूरा ई आई सी मॉड्यूल चेक करना, टेक्निकल फंडामेंटल सब एनालिसिस करना, डेटा एनालिसिस करना, मार्केट रिसर्च की services, legal research services. Legal research service आप और मैं नहीं कर सकते, उस उसके लिए कोई ऐसे लोग चाहिए जिनको लीगली चीज़ों की जानकारी हो। सो, इस वजह से यहाँ पे आपके ये सारे पॉइंट्स बन के आ जाते हैं। So I hope now it is clear to you what is KPO and also आपको थोड़ा सा डिफरेंस पता चला गया चल गया होगा KPO एंड बीपीओ में। So let's see you in the next video. Till then take care of yourself and take care of your health. Bye.